उस जज की मनोदशा क्या होगी? उस समय उसका मोह जो जागृत हो जाता है, वो उस केस को हाथ में नहीं लेगा और अपील करेगा सुप्रीम कोर्ट तक, और भी जहां भी अपील कर सकता है वहां कर, करेगा, प्रयत्न करेगा अपने बच्चों में जो मोह होने के कारण उसको छुड़ाने के लिए। ठीक इसी तरह अर्जुन की मनोदशा इसीलिए विषाद वाली थी क्योंकि उसके साथ भगवान थे, विजय उसकी निश्चित थी, ये भी उसको पता था। लेकिन ये मनोदशा इसीलिए क्योंकि उसको पता था कि कौरवों को अगर हम मारेंगे, वो मुझे नहीं मार सकते क्योंकि मेरे साथ भगवान है, लेकिन मेरे बच्चों को तो मार सकते हैं। तो उस समय उसको अपने पुत्र पौत्रों का मोह सताने लगा था। भीष्म पितामह या द्रोणाचार्य की बात नहीं थी, और अपने पुत्र पौत्रों को खोने का जो एक भय था, विषाद उसी के कारण था। नर्वसनेस, डिप्रेशन की स्थिति इसीलिए थी कि वो कहता था कि ये सारा राज्य हासिल करने के बाद अगर मेरे पुत्र पौत्र ही नहीं रहेंगे तो मैं किसके लिए ये राज्य लूं, इसलिए मुझे युद्ध नहीं करना है, कम से कम मैं अपने बच्चों को तो ब-, तो उसका अपना मोह उसको सता रहा था। जैसे आज की दुनिया में भी लोगों के जीवन में अगर डिप्रेशन का कारण है तो उनका अपना ही मोह उसको सता रहा होता है। यहाँ अर्जुन एक इच्छाओं और संबंधों के जाल में फंसा हुआ व्यक्ति है। उसकी चेतना का प्रतीक है कि हमारे मन के अंदर गुण और अवगुण दोनों होते हैं, उसके बीच में निरंतर युद्ध चलता रहता है। और जब मन थका हुआ होता है, आसुरी शक्तियों के आगे हारने लगता है या उसके सामने युद्ध करने के लिए तैयार नहीं होता है, खास करके कोई लंबी बीमारी से जब गुजरता है तब उम्मीद छोड़ देता है, डिप्रेशन में चला जाता। जब पारिवारिक कलह क्लेश खूब हो जाता है, असफलता पर असफलता मिलने लगती है या तनाव इतना बढ़ जाता है, तब व्यक्ति जीवन में हारने लगता है या उलझ जाता है एकदम। और थके हारे मन और निर्णय न ले पाने में असमर्थ बुद्धि के कारण व्यक्ति डिप्रेशन में चला जाता है। मन को सही दिशा में ले जाने के लिए आवश्यक शक्ति का अभाव, आशा की किरण तभी नजर आती है जब मार्ग निर्देशन के लिए स्वयं ईश्वरीय बौद्धिक सत्ता रास्ता दर्शाती है। तो इसलिए आज के समय की ही ये कहानी है कि मनुष्य के मन को भ्रमित करने वाले अनेक प्रश्न चलते हैं जिसका उत्तर नहीं मिलता है, सही ज्ञान नहीं है। और भगवान उसी समय आकर के हमें यही आध्यात्मिक ज्ञान देते हैं। और सर्वप्रथम जैसे भगवान ने अर्जुन को आत्मा का ज्ञान दिया, वैसे हमें भी भगवान कहते हैं तुम ये देह नहीं हो, एक चैतन्य शक्ति आत्मा हो जिसमें अथाह शक्ति अथाह क्षमता है, उस शक्ति को उजागर करना है। और इसलिए युद्ध का पहला विधि विधान जो दूसरे अध्याय में भगवान अर्जुन के सामने स्पष्ट कर देते हैं और उस समय उसको संबोधित करते हैं भारत। भावार्थ ये है कि कोई एक भारत की बात नहीं, आज हर भारतवासी भारत है, भारत में रहने वाला भारत है। और यही कहते हैं सुख दुख सर्दी गर्मी मान अपमान को सहन करना एक भरतवंशी पर निर्भर करता है। हर एक की कहानी है ये कि जब जीवन में संघर्ष होता है, उस संघर्ष के समय सुख दुख सर्दी गर्मी मान अपमान को सहन करना है। अब जो व्यक्ति सहन करने के लिए कह रहा है, पहला युद्ध का विधि विधान यही बताते हैं, तो युद्ध कैसे कर सकता है? सहन करना है या युद्ध करना है? इसीलिए कहा कि जहां सहन करने की बात कही तो ये एक मनोयुद्ध की बात है, वो हिंसक युद्ध की बात ही नहीं है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि क्या भगवान जो सर्वशक्तिमान वो हिंसक युद्ध की प्रेरणा अगर दे सकते हैं तो क्या अहिंसक युद्ध की प्रेरणा नहीं दे सकते थे? ये शक्ति नहीं थी उनके पास? आज की दुनिया का महात्मा गांधी महात्मा इसलिए बन गया क्योंकि उसने अहिंसा के बल पर स्वराज्य दिलाया। अगर महात्मा गांधी अहिंसा के बल पर स्वराज्य दिला सकते थे तो क्या भगवान सर्वशक्तिमान होने के बाद भी अर्जुन को अगर कहना युद्ध ही करना है और कोई रास्ता ही नहीं है, तो उससे तो महात्मा गांधी श्रेष्ठ हो गया फिर तो। या तो फिर तो आज के टेररिस्ट अगर जो कर रहे हैं तो फिर उनको सजा देने की जरूरत ही नहीं है, क्योंकि भगवान ने भी यही युद्ध की प्रेरणा दी है। फिर तो उसकी पूजा कौन करेगा? इसीलिए कहा गीता में ही उसका जवाब है कि जब दूसरे अध्याय में सबसे पहला विधि विधान यही बताते कि सुख दुख सर्दी गर्मी, सर्दी गर्मी क्यों आ जाती सुख दुख के साथ? सर्दी गर्मी इसलिए प्रकृति के प्रकृति द्वारा भी अगर कोई प्रकोप हो तो भी सहन करते हैं ना।
उसके सामने तो युद्ध करने नहीं जाते हैं ना। तो सुख दुख सर्दी गर्मी मान अपमान, उसको सहन करना एक भरतवंशी पर निर्भर करता है। विषयों में चित्तवृत्तियां उसी प्रकार विषयाकार बन जाती है जैसे जल सांचे के अनुसार अपना आकार बना लेता है, ऐसे ही विषय विकारों ने हमारे मनो, मनोवृत्तियों को वैसे ही बना दिया है। और भगवान कहते हैं यह क्षेत्र क्षेत्रज्ञ का संघर्ष है। क्षेत्र माना आत्मा का ये शरीर, दस इंद्रियों वाला क्षेत्र, तो क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ आत्मा उसके बीच का संघर्ष। कर्मेंद्रियां कुछ और करना चाहती है, देखना नहीं चाहते फिर भी देख लेते, खाना नहीं चाहते फिर भी खा लेते, सुनना नहीं चाहते फिर भी सुन लेते, है ना। तो ये क्षेत्र क्षेत्रज्ञ का संघर्ष है। और इसलिए भगवान कहते हैं जिसमें आसुरी संपदा का सर्वथा शमन कर परमात्मा में चित्त वृत्ति को स्थिर करना है। भगवान को याद करने बैठो ना, उसी समय सारा मन परेशानी यहाँ खड़ी कर देता है, क्योंकि सुख दुख को समान समझने वाला धीर पुरुष यानी आत्मा इंद्रियों और विषयों के संयोग व्यथित नहीं कर पाते हैं और वह अमृत तत्व के प्राप्ति के योग्य हो जाता है। जिसने इंद्रियों को जीता है वही सच्चा जितेंद्रिय है। इसलिए कहा कि जैनी लोगों ने जब हिंसक युद्ध की बात को काट दिया तो गीता में से वही बात को उठाया और यही कहते जय जिनेंद्र, जय जिनेंद्र माना जिन्होंने अपनी इंद्रियों के ऊपर संपूर्ण विजय प्राप्त कर लिया हो, उसके साथ में युद्ध करते हुए इंद्रियों के ऊपर अधिकार प्राप्त कर लिया, वो जय जिनेंद्र हो जाता है। और फिर आत्मा का ज्ञान दिया कि न उसको तलवार काट सकती है, न अग्नि जला सकती है, न पानी भिगो सकती है, न हवा सुखा सकती है, यानी प्रकृति के कोई भी तत्व उसको नुकसान नहीं पहुंचा सकते हैं। प्रकृति के कोई भी तत्व उसको प्रभावित नहीं कर सकते। आत्मा अजन्मा है, अजर अमर अविनाशी है, शाश्वत है, आदि युगीन है। ये ज्ञान भगवान ने अर्जुन को दिया। और फिर बहुत सुंदर कहा इकतीसवें श्लोक में भगवान ने दूसरे अध्याय में कि हे अर्जुन, स्वधर्म देख करके भी तू भय करने योग्य नहीं है, क्योंकि धर्म युक्त युद्ध से बढ़कर अन्य कोई परम कल्याणकारी मार्ग भी नहीं है। किंतु यदि इस धर्म युक्त युद्ध नहीं करेगा तो स्वधर्म और कीर्ति को खोकर पाप को पाप प्राप्त करेगा। अब यहाँ स्वधर्म और युद्ध, स्वधर्म माना कोई दैहिक धर्म की बात नहीं है कि तू क्षत्रिय इसलिए तुझे युद्ध करना है, है ना, नहीं। लेकिन स्वधर्म माना आत्मा का निज धर्म क्या है। हर चीज का अपना एक गुण धर्म होता है। पानी का गुण धर्म है शीतलता, अग्नि का गुण धर्म है गर्मी। पानी को कितना भी उबाल लो, उबाल उबाल के रख दो, क्या होगा? पुनः अपने गुण धर्म में शीतल स्वरूप में आ जाएगा। ठीक इसी तरह हमारा गुण धर्म क्या है? क्रोध क्या हमारा गुण धर्म है? जिसमें हम कंफर्टेबल फील न करें वो हमारा गुण धर्म नहीं है। कौन व्यक्ति है जो क्रोध करने के बाद कंफर्टेबल फील करता है? कोई नहीं। शांति में जब है तो कंफर्टेबल फीलिंग आती है, बहुत सुखद फीलिंग आती है। अर्थात शांति हमारा गुण धर्म है, सुख हमारा गुण धर्म है, इसलिए उसकी चाहना रहती है। प्रेम हमारा गुण धर्म है। आज सुबह आत्मा के लेसन में आपने इसी बात को अच्छी तरह समझा होगा कि हमारा गुण धर्म कौन सा है। तो शरीर और आत्मा, जब शरीर और आत्मा दोनों का योग होता है यानी मिलन होता है, तभी जीवन होता है। और इस जीवन के अंदर हम शरीर की वास्तविकता को बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि शरीर का गुण धर्म क्या है। अग्नि है, वायु है, हाँ, पृथ्वी है, ये पांचों तत्व ये शरीर के गुण धर्म है। उसके बिना शरीर चल नहीं सकता है, बीमार पड़ जाएगा, बेचैन हो जाएगा। ऑक्सीजन न मिले तो क्या हालत होगी, सोचो, बेचैनी होगी। पानी न मिला तो क्या हालत होती है, क्योंकि ये शरीर का गुण धर्म पानी है, इसलिए पानी चाहिए उसको, ऑक्सीजन चाहिए उसको। ये उसकी वास्तविकता है, रियल आइडेंटिटी। इसी तरह आत्मा की आइडेंटिटी क्या है, आत्मा का गुण धर्म क्या है, उसकी वास्तविकता क्या है। तो आत्मा को भी इस शरीर में जीवन जीने के लिए कुछ चाहिए या नहीं चाहिए? चाहिए। क्या चाहिए? हाँ, सात गुण चाहिए। इसलिए आत्मा को कहा जाता है आत्मा सतोगुणी है, the essence of seven values. और हर इंसान को जीने के लिए यही सात गुण चाहिए। ज्ञान चाहिए, क्यों चाहिए? क्योंकि मनुष्य जीवन में सबसे बड़ा अज्ञान अगर है तो वह है अहंकार। Ego is the greatest ignorance in life, anger is the greatest ignorance in life. तो ये ज्ञान क्या करता है? उस ईगो को न्यूट्रलाइज कर देता है। इसीलिए ज्ञान चाहिए। तभी बचपन से हमें यही प्रार्थना सिखाई जाती है, अज्ञान से हमें ज्ञान की ओर ले चलो। उसके साथ साथ शुद्धि चाहिए। एक बच्चा जब जन्म लेता है कितना पवित्र होता है, इनोसेंट होता है, प्योर एकदम। तो हमारी ओरिजिनल आइडेंटिटी क्या है? प्योर है। इसलिए जहां पवित्र वातावरण होता है कंफर्टेबल फीलिंग आती है, जहां अपवित्र वातावरण होता है वहां कभी कंफर्टेबल फीलिंग नहीं आएगी। जहां ये दोनों चीज है, ज्ञान है अंडरस्टैंडिंग, और जहां शुद्धि है, प्योर वृत्ति है, प्योर थॉट्स है, प्योर फीलिंग्स है, उसी संबंध में प्रेम पनप सकता है। नहीं तो प्रेम नहीं, स्वार्थ हो जाता है वहां पर। अगर ज्ञान न हो, अहंकार हो, इम्प्योर फीलिंग्स हो, तो वहां पर प्रेम कभी नहीं होगा, स्वार्थ होगा, नफरत होगी। और जहां ये तीनों है वहां सच्ची शांति है। आज मनुष्य जीवन में शांति नहीं, मेंटली रिलैक्स नहीं है। कई बार कई लोगों को देखो बड़े अनकंफर्टेबल में है, बेचैनी में है, पूछो भाई क्या बात है, टेंशन में क्यों है इतना, तो कहेंगे ये इतना प्यार से बोल रहा है, हमें टेंशन हो रहा है। अरे भाई प्यार से ही बोल रहा है, फिर टेंशन क्यों होना चाहिए? तो क्या कहते हैं, अंडरस्टैंडिंग है नहीं, प्योर फीलिंग्स है नहीं, उसके बाद अगर प्यार से बात कर रहा है तो जरूर दाल में कुछ काला है, कोई मतलब है। अब कौन सा मतलब उसका सिद्ध करना, इसलिए टेंशन हो रहा है। और जहां ये चारों है वहां जीवन में सच्चा सुख है। नहीं तो सब सुख सुविधा के साधन होने के बाद भी चैन की नींद नहीं है। और जहां ये पांचों है वहां आनंद है, जीवन की सर्वोच्च प्राप्ति आनंद। आज आनंद तो छोड़ो, खुशी भी नहीं है। खुशी का अनुभव करने के लिए भी लोगों को लाफिंग क्लब्स ज्वाइन करना पड़ता है, बगीचे में जाके हंसना पड़ता है, घर में वो हंस नहीं पाता है। है? कैसी विडंबना है ये दुनिया की। घर में अगर उसने हंसना शुरू किया तो लोग क्या कहेंगे, हाँ भाई ये पागलों की तरह क्यों हंस रहा है, है? तो खुश रहना नहीं चाह, मना चाहना होते हुए भी खुश नहीं रह सकता है।